आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही छोटी सी प्रॉब्लम का एक बहुत अच्छा सोल्यूशन लेकर के आया हूँ। यूजुअली क्या होता है कि जब भी हम कोई excel में कोई नया फंक्शन या कोई formula सीखते हैं तो हमें उसी समय उसको अप्लाई करने की इच्छा होती है, एक्साइटमेंट में हम उसी समय उसको अप्लाई करना चाहते हैं। लेकिन क्या होता है कि हमारे पास एक डमी डेटा नहीं होता, एक रैंडम डेटा नहीं होता जिसके ऊपर हम उस formula या फंक्शन को अप्लाई कर सकें। तो मैं आज आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगा और बताऊंगा तीन ऐसी वेबसाइट जहां से आप फ्री डमी डेटा को, जो कि रियलिस्टिक excel data होगा, उसे आप डाउनलोड करके और आप अपनी formula या फंक्शन को अप्लाई कर सकते हैं और उस formula या फंक्शन को बहुत आसानी से सीख सकते हैं। इन तीनों वेबसाइट की सबसे अच्छी बात यह है कि जो भी आप डेटा डाउनलोड करेंगे वो सबसे ज़्यादा रियलिस्टिक होगा, आपको देखने में भी लगेगा कि हाँ वाकई में रियलिस्टिक डेटा है और ये बिल्कुल फ्री है। तो बिना देरी के हम चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और सीखते हैं कि हम कहाँ से इस डेटा को डाउनलोड कर सकते हैं और formulas और फंक्शन में अप्लाई कर सकते हैं।
जो मेरी पहली फेवरेट वेबसाइट है वो है online data generator dot com. ये मेरी सबसे फेवरेट वेबसाइट है। इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि आप यहाँ पे जितनी रोज़ चाहें उतना डेटा आप डाउनलोड कर सकते हैं। और दूसरी सबसे अच्छी बात ये है कि जिस प्रकार का भी आप डेटा डाउनलोड करना चाहते हैं आपको यहाँ पे वो लाइव डेटा प्रीव्यू दिखाएगा। जैसे मुझे एक हज़ार रोज़ का डेटा चाहिए तो मैं एक हज़ार रोज़ लिखूंगा, उतनी रोज़ का वो डेटा जनरेट करके दे देगा। अब जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ID, job title, email address, first name, last name, phone number, sales, तो ये रैंडम डेटा आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे मुझे इसमें कुछ ऐड करना है तो मैं यहाँ पे ऐड कॉलम पे क्लिक करूँगा और मुझे सबसे पहले कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। तो जैसे मान लीजिए कि मैं जानना चाहता हूँ कि एजुकेशन क्या है, तो मैं एजुकेशन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे यूनिवर्सिटी नेम आ जाएगा या फिर स्कूल सब्जेक्ट या एजुकेशन इंस्टीट्यूशन का नेम आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ इंस्टीट्यूशन नेम, ठीक है, और इसे मैं यहाँ पे सेव कर दूंगा। तो जैसे ही मैं सेव पे क्लिक करूंगा तो एक नया कॉलम ऐड हो जाएगा और यहाँ पे इंस्टीट्यूशन नेम आ जाएगा। अब यहाँ नीचे स्क्रॉल करके देखते हैं कि यहाँ पे इंस्टीट्यूशन नेम आया है कि नहीं आया। हाँ, बिल्कुल सब आ गया है, इंस्टीट्यूशन नेम आ गया है। तो अब इसके अलावा और मुझे कुछ ऐड करना है, जैसे कि अब मैं ऐड करना चाहता हूँ कुछ बिजनेस रिलेटेड फील्ड्स। तो बिजनेस रिलेटेड फील्ड मुझे ऐड करने के लिए जैसे उनका मैं जॉब स्किल देखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा टाइप ऑफ जॉब, और जैसे ही मैं सेव कर दूंगा तो यहाँ पे वो टाइप ऑफ जॉब ऐड हो जाएगा और आप उसे यहाँ से स्क्रॉल करके देख सकते हैं। उसके बाद एक और ऐड कॉलम करके देखते हैं हम और कोई कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं। जैसे फाइनेंशियल हमने सेलेक्ट किया है तो फाइनेंशियल में आपका, आप अगर आप कोई करेंसी ऐड करना चाहें या फिर क्रेडिट कार्ड नंबर ऐड करना चाहें तो हम क्रेडिट कार्ड नंबर ऐड करते हैं और उसके बाद यहाँ पे लिखते हैं क्रेडिट कार्ड डिटेल्स। तो जैसे ही आप यहाँ ऐड करेंगे और सेव करेंगे तो वहाँ पे क्रेडिट कार्ड, वहाँ पे क्रेडिट कार्ड डिटेल्स ऐड हो जाएंगी। और उसके बाद मुझे डेटा जो है वो करीब करीब एक हज़ार रोज़ का नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ प्रैक्टिस करना है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको पचास रोज़ का कर देता हूँ और एक्सपोर्ट पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही एक्सपोर्ट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा, इधर you can save it और you can open it with Microsoft Excel. तो मैं यहाँ पे हाल फिलहाल आपको दिखाने के लिए microsoft excel में ओपन करके दिखा रहा हूँ। तो जैसे ही मैं microsoft excel में ओपन करूँगा, यहाँ पे आपको जो डेटा हमने रैंडमली जनरेट किया है वो यहाँ पे आ जाएगा। ये देखिए उनका ID, job title, email address, first name, last name, phone number, Sales, institution name, type of job, credit card details, इस तरह से आपको डेटा आ गया है। तो इस तरह से आप इस डेटा को आराम से प्रैक्टिस कर सकते हैं, अपने formulas इसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं। जो मेरी फेवरेट दूसरी वेबसाइट है वो है Mocaro dot com. Mocaro dot com similar principle पे काम करती है, इसी तरह की एक वेबसाइट है। बस हर एक वेबसाइट की अपनी अपनी खूबियाँ होती हैं, तो मैं इसकी खूबियाँ मैं आपको बता देता हूँ। इसमें भी आप number of rows and columns डाल सकते हैं जितनी चाहें उतनी। इसको आपको सी एस वी फॉर्मेट में डाउनलोड करना होगा और यहाँ पे आपको अलग-अलग फील्ड देखने को नज़र आएंगे। बेसिकली ये होता है कि हर एक वेबसाइट में अलग-अलग तरह के फील्ड आपको देखने को मिलते हैं, यानी कि जो वेबसाइट फील्ड आपको यहाँ देखने को मिलेंगे वो फील्ड आपको यहाँ देखने को नहीं मिलेंगे, या फिर जो यहाँ देखने को मिलेंगे वो यहाँ देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये वेबसाइट की खासियत ये है कि it will give you realistic data. तो क्योंकि ये पेड प्लान भी है, आप इसका पेड प्लान भी ले सकते हैं, लेकिन हमें इस पेड प्लान की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम सिर्फ प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप सब लोग देख सकते हैं, यहाँ पे आपको डेटा प्रीव्यू भी दिख जाएगा। आपको सिर्फ यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको जो ऑलरेडी यहाँ पे फील्ड्स ऐड हैं उसका प्रीव्यू आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो जैसे ही मैंने प्रीव्यू पे क्लिक किया, आपके सामने ये देखिए इस तरह से एक टेबल ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से भी इसे चाहें तो कॉपी करके excel में पेस्ट कर सकते हैं और या फिर वहाँ पे आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो हाल फिलहाल हम इसे क्लोज़ करते हैं। और अगर आप इसमें कुछ डिलीट करना चाहें तो जैसे कि ये करीब करीब सात फील्ड ऑलरेडी ऐड है, अगर आप कुछ डिलीट करना चाहें कि जैसे मुझे आईपी एड्रेस नहीं चाहिए तो मैं इसे आईपी एड्रेस को डिलीट कर देता हूँ और मुझे आईपी एड्रेस की जगह कुछ और फील्ड ऐड करना है। देखते हैं और क्या-क्या फील्ड है यहाँ पे। इसमें आपको वैरायटी ऑफ फील्ड मिलते हैं और बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल डेटा टाइप मिलता है। अगर आप आईटी से रिलेटेड हैं तो आईटी से related common keywords, common data आप यहाँ पे देख पाएंगे, जैसे कि app bundle ID, application name, domain name, file name. अगर आप हेल्थ केयर इंडस्ट्री से हैं तो आप हेल्थ केयर इंडस्ट्री से रिलेटेड आपको सारे के सारे कीवर्ड्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आप कॉमर्स से रिलेटेड हैं या फिर आपका नेचर से रिलेटेड हैं तो आपको यहाँ पे नेचर से रिलेटेड और कॉमर्स से रिलेटेड डेटा आपको देखने को मिल जाएगा। तो किसी भी तरह का आप डेटा यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको जैसे कोई भी डेटा सेलेक्ट करना है, जैसे मुझे मान लीजिए कि मुझे हेल्थ केयर इंडस्ट्री में, आ, कंपनी का नेम चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे ड्रग कंपनी उसने सेलेक्ट कर लिया। अब मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा, कंपनी नेम। उसके बाद कुछ नहीं करना है, आप प्रीव्यू करना चाहें तो प्रीव्यू कर सकते हैं। यहाँ पे रोज़ कितनी चाहिए आपको, बीस चाहिए साहब, बीस काफ़ी होती है। उसके बाद आपको क्लिक करना है डाउनलोड डेटा पे। तो जैसे आप डाउनलोड डेटा पे क्लिक करेंगे सेम प्रॉम्प्ट आपको नज़र आएगा और मैं आपको यहाँ पे ओपन करके बताता हूँ। ये देखिए इस तरह से आपका डेटा रैंडमली जनरेट हो जाएगा फ्री में और आप इस डेटा के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब चलते हैं हमारी तीसरी वेबसाइट की तरफ, जो हमारी, जो मेरी लीस्ट फेवरेट वेबसाइट है वो है जनरेट डेटा डॉट कॉम। ऐसा नहीं है कि ये वेबसाइट अच्छी नहीं है, मैंने अपनी प्रायोरिटी के बेसिस पे, जिस तरह का डेटा मैं यूज़ करता हूँ उसके बेसिस पे इन तीनों वेबसाइट्स को रैंक किया है। तो जो फर्स्ट रैंक है वो है अपना online data generator dot com, जो दूसरी है वो मोकारो डॉट कॉम और तीसरी है generate data dot com. Generate data dot com मैंने इसलिए थर्ड नंबर पे रखी है क्योंकि इसमें जो इनपुट टाइप्स हैं, जो ये वाली टाइप्स हैं, जो डेटा है वो लिमिटेड है। दूसरी चीज़ ये है कि इसमें जब आप कोई डेटा डाउनलोड करते हैं तो उसमें जो नंबर ऑफ रोज़ जो हैं, जो आप यहाँ से ले सकते हैं, वो सिर्फ यहाँ पे हंड्रेड ही है। हंड्रेड से ज़्यादा अगर आपको लेनी है तो आपको डोनेट करना होगा। It means it is a paid website. तो यहाँ पे हम देखते हैं किस तरह का डेटा टाइप्स हैं। सेम तरह के डेटा टाइप्स हैं। यहाँ पे आपको एडवांस डेटा टाइप भी मिलेंगी, जैसे आपको मैथमेटिकल डेटा टाइप चाहिए, कांस्टेंट चाहिए या फिर कोई लिस्ट चाहिए, इस तरह से। इसके बाद अल्फा न्यूमेरिक डेटा टाइप भी मिल जाएगा आपको। और क्रेडिट कार्ड डेटा अगर आपको डालना है, अगर आप बैंक से रिलेटेड डेटा बना रहे हैं तो वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। कुछ चीज़ें कॉमन हैं जैसे नेम, उसके बाद आपका फ़ोन नंबर। अब फ़ोन नंबर आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं किस तरह का फ़ोन नंबर पैटर्न चाहिए। जैसे मैं कनाडा सेलेक्ट करता हूँ, अगर आपका इंडियन फ़ोन नंबर सेलेक्ट करना है तो आप यहाँ पर डिफरेंट फॉर्मेट में जाएंगे और इंडियन फॉर्मेट जो स्टार्ट होता है वो नाइन वन से होता है, उसके बाद दस डिजिट का फ़ोन नंबर होता है। इस तरह से आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको डेट ले सकते हैं, डेट का फॉर्मेट भी ले सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आप जो भी डेटा चाहें वो ले सकते हैं और इसे डिलीट करना चाहें तो आपको इसको सेलेक्ट करना है और डिलीट बटन पे क्लिक करना है। एक और डेटा हम ले लेते हैं, जैसे हम यहाँ पे ले लेते हैं सिटी, और एक और डेटा हम लेते हैं यहाँ पे कंट्री आ रहा है कहीं पे, हाँ कंट्री, ठीक है। तो ये हमने डेटा ले लिया है। अब यहाँ पे हम लिख देते हैं इनकी column title, name, contact number, उसके बाद सिटी, उसके बाद नेशन। ये लिखने के बाद आपको क्लिक करना है excel पे, यहाँ पे एक्सपोर्ट टाइप्स में, उसके बाद क्लिक करना है जनरेट पे। तो जैसे ही आप जनरेट पे क्लिक करेंगे एक नई विंडो ओपन होगी यहाँ पे, और वो विंडो ओपन होने के बाद आप इस फाइल को पहले की दो एक्सट्रैक्ट की गई फाइल्स की तरह ओपन कर सकते हैं या फिर सेव कर सकते हैं। तो मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, और जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं ये फाइल ओपन हो गई है और यहाँ पे आप डेटा के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तीन थी मेरी बेहतरीन वेबसाइट्स। जो पहली थी वो थी online data generator dot com, दूसरी है मोकारो डॉट कॉम रियलिस्टिक डेटा के लिए, इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, और तीसरी है जनरेट डेटा डॉट कॉम, ये मेरी लीस्ट फेवरेट है। आप चाहें तो यहाँ से भी डेटा डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको छोटा मोटा डेटा चाहिए और इस तरह से आप फॉर्मेट देखना चाहते हैं कि फर्स्ट नेम अलग होना चाहिए, लास्ट नेम अलग होना चाहिए, तो यहाँ आपको थोड़ी सी वैरायटी देखने को मिल जाती है।
तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरा वीडियो ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा इस चैनल को और भी बेहतरीन वीडियोस के लिए। धन्यवाद।